जय हिंद एंड हेलो गाइस, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल GyanDev Host में। और इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं DRDO CVRDE Apprentice Online Form 2022 के बारे में कि कैसे आपको इस रिक्रूटमेंट का फॉर्म फिलअप करना है। तो आप इस वीडियो को देखते रहिए। तो यहाँ पर आप जो वीडियो में देख पा रहे हो ये हमारी ऑफिशियल वेबसाइट jobsgyan.in है। इसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया है। आप लोग इस वेबसाइट के ऊपर ऑल इंडिया का किसी भी जॉब का अपडेट सबसे पहले सबसे पहले पाने के लिए भी विजिट कर सकते हैं। एंड अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर लीजिए। इस वीडियो को भी लाइक शेयर कर दीजिए क्योंकि आपके एक लाइक करने से काफ़ी मोटिवेशन मिलता है। अब चलिए पॉइंट पर आते हैं और उसके बारे में बात करते हैं। तो ये जो आप वेबसाइट ओपन करेंगे, जो लिंक मैंने आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया है, इसके माध्यम से तो आपके सामने यहाँ पर इस रिक्रूटमेंट की जानकारी आ जाएगी, जहाँ पर आपको जानने को मिलेगा कि आपके आईटीआई अप्रेंटिस की वैकेंसी है, टोटल आपके 120 पद निकाले हैं, कौन से ट्रेड में कितनी वैकेंसी है वो आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं। एंड जो उसका नोटिफिकेशन है शॉर्ट, वो भी आप यहाँ पर देख सकते हैं। ये आपका ऑफिशियल नोटिफिकेशन है जो कि एम्प्लॉयमेंट न्यूज़पेपर के अंदर पब्लिश किया था। इसमें आप यहाँ पर ट्रेड, वैकेंसीज ये सब देख सकते हैं। इसेंशियल क्वालिफिकेशन की बात करें तो अप्लाई करने के लिए आपसे दसवीं तो मांगी ही है, साथ में आपके पास आईटीआई होनी चाहिए। आईटीआई आपकी एनसीवीटी के द्वारा हो और इनमें से किसी ट्रेड के अंदर हो, जिस ट्रेड में बेसिकली आप अप्लाई करना चाहते हैं उसी ट्रेड में। एंड गाइज आपको बोला कि ये जो आपकी आईटीआई है ये आपकी कम से कम टू इयर्स की होनी चाहिए। इसके अलावा एज लिमिट आपकी 18 से जनरल कैंडिडेट के लिए 27 साल तक, ओबीसी के लिए 30 साल तक, एससी एसटी के लिए 32 साल तक रखी गई है क्योंकि इनको छूट मिलती है। एंड एज आपकी 1 सितंबर 2022 तक काउंट की जाएगी। एंड then आप यहाँ पर जानेंगे कि कैसे आपको अप्लाई करना है। तो अप्लाई आपको ऑनलाइन करना है, कैसे आपको अप्लाई ऑनलाइन करना है वो आप यहाँ पर जान लीजिए। तो आपने ये जाना। अभी एक पॉइंट मैं आपको ये भी बता दूं कि जो आपकी ये आईटीआई है ये आपकी 2020, 2021, 2022 के अंदर पूरी होनी चाहिए, यानी कि जिन्होंने 2020, 21, 22 में अपनी आईटीआई कंप्लीट की है वही कैंडिडेट इसमें अप्लाई कर पाएंगे। जिन्होंने इसके पहले की है वो अप्लाई करने के लिए एलिजिबल नहीं है। आप यहाँ पर स्टाइपेंड भी जान लीजिए। इन वाले ट्रेड पर जो कि यहाँ पर मैंने अभी बोल्ड किए हैं, इन पर 7,700 पर मंथ मिलेगा और जो अदर ट्रेड है उन पर आपको आठ हज़ार पचास रुपये पर मंथ स्टाइपेंड मिलेगा। इन डॉक्यूमेंट की आपको आवश्यकता पड़ने वाली है इस फॉर्म को भरने में। आप लोग ये फॉर्म 14 नवंबर 2022 तक भर सकते हैं। इसमें आपको एक दो दिन की छूट भी मिल सकती है। अब यहाँ पर अगर आप इसमें एलिजिबल है और इंटरेस्टेड है अप्लाई करने के लिए तो आपको अप्लाई ऑनलाइन पर क्लिक करना है।
इसके ऊपर क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। अब आपको यहाँ पर पहले रजिस्टर करना है, तो आपको रजिस्टर के ऊपर क्लिक करके जो भी आपकी डेट ऑफ बर्थ है वो डेट ऑफ बर्थ आपको यहाँ पर सिलेक्ट करनी है। पहले आपका ईयर, फिर यहाँ से आपका मंथ और इसके बाद में डे, तो आपकी डेट ऑफ बर्थ आ जाएगी। टेंथ का रोल नंबर आपको यहाँ पर एंटर कर देना है। इसको एंटर करने के बाद में आपको यहाँ पर आपका जो टेंथ पासिंग ईयर है वो सिलेक्ट करना है कि आपने कौन से साल के अंदर आपकी दसवीं पास कर ली थी। ये सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आपको आपका नाम टेंथ की मार्कशीट के अनुसार एंटर करना है। यहाँ पर आपको आपकी ईमेल आईडी एंटर करनी है, आपका मोबाइल नंबर यहाँ पर एंटर करना है, एक पासवर्ड आपको क्रिएट कर लेना है, जो भी पासवर्ड आपने यहाँ पर भरा है उसको दोबारा डाल करके वेरीफाई करना है। अब ये जो आप कैप्चा कोड यहाँ पर देख पा रहे हैं, कैप्चा कोड आपको यहाँ पर एंटर कैप्चा के सामने भरना है और इन जानकारी को अच्छे से वेरीफाई करने के बाद आपको रजिस्टर के ऊपर क्लिक करना है। रजिस्टर के ऊपर क्लिक करने के बाद आपका रजिस्ट्रेशन हो जाएगा। इसके बाद अब आपको क्या करना है, आपको यहाँ पर लॉगिन के ऊपर क्लिक करना है और जो आप यहाँ पर इसमें लॉगिन कर पाएंगे वो आप आपकी डेट ऑफ बर्थ, आपका रोल नंबर और टेंथ का पासिंग ईयर सेलेक्ट करके, साथ ही आप यहाँ पर मोबाइल नंबर के माध्यम से भी लॉगिन कर सकते हैं या फिर आप यहाँ पर अपनी ईमेल आईडी और आपका जो पासवर्ड आपने क्रिएट किया है वो पासवर्ड यहाँ पर डाल करके एक कैप्चा कोड फिल करके लॉगिन कर सकते हैं। जैसे ही आप यहाँ पर लॉगिन के ऊपर क्लिक करते तो आप लॉगिन हो जाओगे।
लॉगिन करने के बाद में आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। अगर आपने पहले इस वेबसाइट के ऊपर रजिस्ट्रेशन करके कोई भी फॉर्म भरा था तो यहाँ पर आपको आपका प्रीवियस रिकॉर्ड देखने को मिल जाएगा। बट अगर आप फ्रेशर हैं तो आपको यहाँ पर जो आपकी, अ, लेट, अ, जो वैकेंसीज की जानकारी जैसे कि जेआरएफ अप्रेंटिस ट्रेनिंग यहाँ पर आपको देखने को मिलेगी, ये लेटेस्ट वैकेंसी। अभी यहाँ पर इसको अपडेट नहीं किया गया, बट मैं फिर भी आपको बताने वाला हूँ कि कैसे आपको इसमें रजिस्ट्रेशन, अ, ये जो आपका, आपका आगे का फॉर्म है ये फिल करना है। तो जैसे कि यहाँ पर मैंने एक फॉर्म फिल किया था, आपका सेम तरह का था अप्रेंटिस का, तो इसी से मैं आपको आगे की जानकारी देने वाला हूं क्योंकि जानकारी आपकी सेम रहेगी। जैसे कि यहां पर आप देख सकते हैं कि DRDO GTRE की जो वैकेंसी थी वो अप्रेंटिस की ही थी। इसमें मैं यहाँ पर आगे का प्रोसेस इसी, अ, अ, एप्लीकेशन से दिखाने वाला हूँ।
अब आपको यहाँ पर जो अप्लाई का लिंक है एक्शन के नीचे, इसके ऊपर क्लिक करना है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। अब आपको यहाँ पर ये सिलेक्ट करना है कि आप ग्रेजुएट अप्रेंटिस पर अप्लाई करना चाहते हैं, डिप्लोमा अप्रेंटिस या फिर आईटीआई अप्रेंटिस, जिस पर भी अप्लाई करना चाहते हैं वही सिलेक्ट कर लीजिए। फिर आपको यहाँ पर कौन से ट्रेड में अप्लाई करना है वो सिलेक्ट करना है। आपका नाम आपको यहाँ पर एंटर करना है, फादर नेम आपको यहाँ पर एंटर करना होगा। इसको एंटर करने के बाद यहाँ पर आपको आपका मदर नेम एंटर भी करना है। और फिर यहाँ पर दोस्तों आपसे ये पूछा है कि क्या आप विकलांग हैं, अगर हाँ तो यस कीजिए, नहीं तो नो ही रहने दीजिए। कास्ट कैटेगरी आपकी कौन सी है वो आपको यहाँ पर सिलेक्ट कर लेनी है। क्या आप, अ, अ, ओबीसी के क्रीमी, अ, नॉन क्रीमी लेयर है, सॉरी क्रीमी लेयर है, अगर हाँ तो यस कीजिए, नहीं तो आपको नो करना है। इसके बाद आपकी डेट ऑफ बर्थ यहाँ पर आपको एंटर करनी है। Then यहाँ पर आपको, अ, देखने को मिलेगा कि आपकी उम्र 14 मार्च 2022 तक कितने साल कितने महीने की होती है। मैरिटल स्टेटस आपका क्या है वो यहाँ पर आपको सिलेक्ट करना है। अ, नेशनलिटी आपकी इंडियन रहेगी। आधार नंबर आपको यहाँ पर एंटर करना है। क्या आप माइनॉरिटी कम्युनिटी से बिलोंग करते हैं, अगर हाँ तो यस कीजिए, नहीं तो आपको नो करना है। ये आपको ही पता होगा कि आपकी कास्ट, अ, माइनॉरिटी कम्युनिटी के अंदर आती है या फिर नहीं आती है। इसके बाद आपको जेंडर सेलेक्ट करना है। फिर आपको यहाँ पर जो भी आपका प्रेजेंट एड्रेस है वो पूरा का पूरा एड्रेस यहाँ पर आपको सिटी टाउन को तक के, तक के भर देना है। फिर आता है आपका स्टेट, तो जो भी आपकी स्टेट है वो स्टेट यहाँ पर सेलेक्ट करें। स्टेट के बाद में यहाँ पर आपको आपका पिन कोड भी डाल देना है, जो भी आपका पिन कोड है। Then यहाँ पर इस तरफ देखने को मिल पा रहा है कि क्या आपका प्रेजेंट एड्रेस और परमानेंट एड्रेस सेम है, अगर हाँ तो यहाँ पर टिक कर दीजिएगा। टिक करने के बाद जो एड्रेस आपने इस तरफ भरा है वो यहाँ पर भी अपने आप आ जाएगा। फिर दोस्तों यहाँ पर आपकी कंट्री आपको इंडिया फिलअप कर देनी है। Then यहाँ पर आपके सामने आपका नंबर ईमेल आईडी दी गई है, अगर आप कोई और नंबर भी देना चाहते हैं तो फ़ोन नंबर के अंदर दे सकते हैं। फिर आती है आपकी क्वालिफिकेशन की जानकारी, तो सबसे पहले यहाँ पर आपको टेंथ की जानकारी में सब्जेक्ट में ऑल सब्जेक्ट लिख देना है टेंथ के सेक्शन में। और इसके बाद आता है बोर्ड, तो जिस भी बोर्ड से आपने टेंथ की है उस बोर्ड का नाम आप यहाँ पर लिखेंगे। कौन से साल के अंदर आपने पास किया वो यहाँ पर आप सिलेक्ट करेंगे। इसको सिलेक्ट करने के बाद आपकी डिवीज़न या क्लास क्या थी, फर्स्ट सेकंड थर्ड। फिर आपके मैक्सिमम मार्क्स कितने थे, तो यहाँ पर मैं 600 भरता हूँ सभी सब्जेक्ट को मिला करके, उसमें से जो नंबर आपको आए थे वो यहाँ पर भरना है और आपको यहाँ पर अपनी परसेंटेज लिख देनी है। नंबर अगर सीजीपीए के अंदर थे तो आप यहाँ पर सीजीपीए लिखेंगे, परसेंटेज खाली छोड़ देंगे। फिर अगर आपने ट्वेल्थ भी किया तो आपको यहाँ पर सब्जेक्ट के अंदर बताना है कि आपने पीसीएम, पीसीबी, आर्ट्स, कॉमर्स किससे की थी। सेम वे में आपको यहाँ पर आपका बोर्ड का नाम देना है। फिर आपको यहाँ पर आपका पासिंग ईयर सेलेक्ट करना है कि कब आपने पास कर ली थी। आपकी डिवीजन सेलेक्ट करनी है। टोटल नंबर यहाँ पर आपको मैक्सिमम मार्क्स के अंदर डालने हैं, जो नंबर आपको आए थे वो आपको ऑब्टेंड मार्क्स के अंदर डालने हैं। इसके बाद आपको आईटीआई की जानकारी देनी है, तो आपको आईटीआई के जो सब्जेक्ट है इसमें जो भी आपका ट्रेड है वो लिखना होगा, किस इंस्टीट्यूट के द्वारा आपने की है वो आप यहाँ पर आ, आ, उसका नाम यहाँ पर आपको बेसिकली देना है। बेसिकली इंस्टीट्यूट का नाम न दे करके आपको यहाँ पर बताना है कि आपने एनसीवीटी के द्वारा की है या फिर एससीवीटी के द्वारा की है। पासिंग ईयर आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना है। फिर आपको डिवीजन सेलेक्ट करनी है, मैक्सिमम मार्क्स आपको यहाँ पर डालने हैं, उसमें से जो नंबर आपको आए थे वो यहाँ पर आपको लिख देना है। इसके बाद अगर आपके पास कोई एडिशनल क्वालिफिकेशन है तो उस क्वालिफिकेशन को आप यहाँ पर भर देंगे। अब आता है एक्सपीरियंस, कोई एक्सपीरियंस है तो आप उसकी जानकारी यहाँ पर दे दीजिएगा, नहीं तो आप इसको खाली छोड़ दीजिए। फिर दोस्तों आता है registration number in HRD, NCVT, NATS, NAPS portal. अब ये क्या है, मैं आपको बता दूं कि अगर आप डिप्लोमा और ग्रेजुएट अप्रेंटिस ट्रेनिंग पर अप्लाई कर रहे हैं तो आपको एमएचआरडी की वेबसाइट के ऊपर रजिस्ट्रेशन करना आवश्यक है। उसके ऊपर कैसे रजिस्ट्रेशन होता है उसकी आपको वीडियो यहाँ पर इस लिंक के ऊपर क्लिक करके मिल जाएगी, जिसको वॉच करके आप रजिस्ट्रेशन कर पाएंगे। अगर आप आईटीआई अप्रेंटिस पर अप्लाई कर रहे हैं तो आपको यहाँ पर आईटीआई अप्रेंटिस रजिस्ट्रेशन वीडियो, इस वीडियो को वॉच करके इस रजिस्ट्रेशन के प्रोसेस को पूरा करना है। पूरा करने के बाद जो आपको रजिस्ट्रेशन नंबर मिलेगा वो यहाँ पर आपको एंटर करना है। Then आपसे पूछे कि have you ever been interviewed by in any DRDO lab, क्या आप किसी भी DRDO लैब के अंदर इंटरव्यू किए गए हो? अगर हाँ तो यस कीजिए, नहीं तो आपको नो करना है। आप कोई अन्य इन्फॉर्मेशन देना चाहते हैं वो आप यहाँ पर इस सेक्शन के अंदर दे सकते हैं, नहीं तो आप इसको खाली छोड़ सकते हैं। कोई करंट अपॉइंटमेंट आपकी अगर है तो आप यहाँ पर उसका पूरी जानकारी एड्रेस के साथ में भरेंगे, नहीं तो आप इसको खाली छोड़ दीजिए। अब आपको कुछ डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने हैं।
सबसे पहले आपको आईडी एंड एड्रेस प्रूफ अपलोड करना है, जिसमें कि आप वोटर आईडी या फिर आधार कार्ड अपलोड कर सकते हैं, जिसका फॉर्मेट पीडीएफ, जेपीईजी इनमें से कोई भी चल जाएगा और साइज 500 केबी से कम रहना चाहिए। तो आपको चूज फाइल के ऊपर क्लिक करना है और जहां पर भी आपकी फाइल मौजूद है वो आपको सिलेक्ट करनी है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको टेंथ की मार्कशीट अपलोड करनी है। फिर आपको डीओबी प्रूफ, जिसमें कि आप high school certificate, matriculation certificate या फिर बर्थ सर्टिफिकेट अपलोड कर सकते हैं। फिर आपको यहाँ पर जो आपकी क्वालिफिकेशन है, चाहे वो डिप्लोमा या फिर ग्रेजुएट या फिर ग्रेजुएट है या फिर आईटीआई है, उसका जो सर्टिफिकेट है वो आपको यहाँ पर अपलोड करना है। कोई अन्य डॉक्यूमेंट आप देना चाहते तो आपको यहाँ पर अपलोड करना है। अगर आप ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट है तो आपको उसका सर्टिफिकेट यहाँ पर अपलोड करना होगा। विकलांग है तो आपको यहाँ पर अपलोड करना है उसका सर्टिफिकेट, नहीं तो खाली छोड़ देना है। इसेंशियल क्वालिफिकेशन जो आपका मार्कशीट है वो आपको यहाँ पर अपलोड करनी है। इसका जो फाइल साइज है वो यहाँ पर सेम रखा गया है, यानी कि जो आपकी महत्वपूर्ण क्वालिफिकेशन आपने भरी है उसका सर्टिफिकेट यहाँ पर आपको अपलोड करना होगा, बेसिकली मार्कशीट। फिर इसेंशियल क्वालिफिकेशन डिग्री, अगर आप आईटीआई अप्रेंटिस पर अप्लाई करें तो आप यहाँ पर आईटीआई का जो सर्टिफिकेट है वो अपलोड करेंगे। अगर आप डिप्लोमा पर अप्लाई कर रहे हो या फिर ग्रेजुएट पर तो आप उसका सर्टिफिकेट यहाँ पर अपलोड करेंगे। कैटेगरी प्रूफ सर्टिफिकेट, अगर आप S C S T O B C है तो उसका सर्टि-, जो सर्टिफिकेट है उसकी फोटोकॉपी यहाँ पर आपको अपलोड करनी है। Then आपको यहाँ पर पहले इसका नाम लिखना है जहाँ से आपने इस फॉर्म को भरा है। इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर जो आपका फोटो है वो भी अपलोड कर देना है। अपलोड फोटोग्राफ के ऊपर क्लिक करें, जहाँ पर भी आपका फोटो है वो सिलेक्ट करें, यहाँ से ओपन करें तो आपका फोटो आ जाएगा। फिर आपको नीचे आना है, यहाँ पर आपको सिग्नेचर के ऊपर क्लिक करना है, जहाँ पर भी आपका सिग्नेचर है उसको सिलेक्ट करना है और यहाँ से ओपन कर लेना है, तो आपका सिग्नेचर भी यहाँ पर आ जाएगा। अब जो भी जानकारी आपने भरी है इनको चेक करके ड्राफ्ट सेव के ऊपर क्लिक कीजिए पहले, फिर आपको जब लगे सभी जानकारी सही है तब आपको सबमिट के ऊपर क्लिक करना है। सबमिट के ऊपर क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा जहां पर आपसे टेन रुपये की एप्लीकेशन फ़ीस ली जा रही है। आप यहां पर इनमें से जिस माध्यम से चाहे अपनी एप्लीकेशन फ़ीस जमा कर सकते हैं। जैसे ही आपकी फ़ीस जमा हो जाएगी तो आपको इसी वेबसाइट के ऊपर रिडायरेक्ट किया जाएगा जहां से आपने फॉर्म फिलअप करना स्टार्ट किया था और आप अपने फॉर्म का फाइनल प्रिंट आउट ले पाएंगे।
तो इस प्रकार से आप लोग DRDO CVRDE Apprentice Online Form 2022 को भर पाएंगे। I hope ये प्रोसेस आपको पसंद आया होगा। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग। जय हिंद।